चलिए मैं आज आपसे एक interesting question बोस्ता हूँ माल लीजे आपके पास एक portfolio है जो कि है 1 lakh रुपी का और उसमें केवल 2 stocks है Stock A and Stock B Stock A है जो आपको 25% profit में return दे रहा है annually and Stock B है जो आपको 25% negative में return दे रहा है annually तो आपका at the end of 10 year आपका portfolio grow होगा, same रहेगा या फिर low होगा अगर आपको अभी तर्क question समझ नहीं आया है तो आप वीडियो को यहाँ पर pause कर सकते हैं comment पर बताईए मुझे अपना answer और इस वीडियो को like कर दीजेगा